हरिओम नमो नमः। आप सभी का BHU पाठशाला परिवार में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता ही है कि BHU पाठशाला सभी छात्रों के लिए, उनके सहयोग के लिए, उनकी तैयारी के लिए हमेशा तत्पर रहता है। उसी के क्रम में मैं आज अपने सभी छात्रों के लिए और जो कुछ करना चाहते हैं उनके लिए खुशखबरी लेकर के उपस्थित हुआ हूँ। वो खुशखबरी है क्या, आप हमारे पीछे देख पा रहे होंगे कि मैं, हम लोग BHU पाठशाला में कुछ टीचर को हायर कर रहे हैं। तो यदि आप लोग चाहते हैं, आप लोग जानते हैं कि मैं कुछ कर सकूं, पढ़ाई के साथ साथ कुछ एक्स्ट्रा भी कर सकूं, तो उसके लिए एक बेहद ही बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म हम आप लोग को प्रदान कर रहे हैं। भाई जाहिर सी बात है कि कुछ ना कुछ समस्याएं सभी बच्चों के सा-, साथ होती हैं, सभी विद्यार्थियों के साथ होती हैं। सारे बच्चे कहीं ना कहीं ग्रामीण परिवेश से उठ के आते हैं, उनके साथ कुछ ना कुछ आर्थिक समस्याएं उनके साथ जुड़ी रहती हैं। तो BHU पाठशाला उन आर्थिक समस्याओं में थोड़ी सी सहायता के लिए आप लोगों को एक अवसर प्रदान कर रहा है, ठीक है। तो हम लोग कुछ टीचरों को हायर कर रहे हैं और यहाँ पर जो पीजी के जो टीचर हैं, उन पीजी के टीचर, टीचरों के लिए हम लोग बात कर रहे हैं। हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, साइकोलॉजी हो गया, सोशोलॉजी हो गया, माने पीजी के जितने भी कोर्स चल रहे हैं, एआईसी हो गया, हिस्ट्री हो गया, संस्कृत हो गया, हिंदी हो गया, दर्शन हो गया, जितने भी सब कोर्स चल रहे हैं, ठीक है ना, पीजी के आल कोर्स, उनके लिए हम लोग चीफ मेंटर्स को हम लोग हायर कर रहे हैं। अब आप कहेंगे चीफ मेंटर क्या है भैया? तो जैसा कि कुछ ना कुछ लोग होंगे जो कहीं ना कहीं पढ़ाए होंगे या पढ़ा रहे होंगे या पढ़ाने की सोच रहे होंगे। तो जनरली होता क्या है कि जब हम लोग कहीं जाते हैं पढ़ाने के लिए तो भाई वो कहता है कि आप इस पर्टिकुलर कोर्स के लिए आप पढ़ाइए, आपको हम इतना पैसा देंगे, ठीक है, चाहे घंटा वाइज दे, चाहे आपके लेक्चर वाइज दे, ऐसा कर देता है, ठीक है। लेकिन नहीं, हम लोग जो हायर कर रहे हैं वो हम लोग उस विषय का जो चीफ मेंटर है, माने कहने का भाव यह है कि मान लीजिए हम इकोनॉमिक्स का एक चीफ मेंटर हायर कर रहे हैं, ठीक है, तो इकोनॉमिक्स का जो चीफ मेंटर होगा वो अपने पर्टिकुलर कोर्स का मालिक होगा। वो फिर उसके बाद वो चाहे एक और टीचर हायर करे, चाहे दो हायर करे, चाहे तीन हायर करे, वो कैसे पढ़ाएगा, क्या उसकी रणनीति होगी, सब कुछ उस पर है, ठीक है ना। तो इसी प्रकार से मान लीजिए बीकॉम हो गया, एलएलबी हो गया, इस तरीके से होते हैं कुछ कुछ कोर्सेज जिसमें आवश्यकता होती है। तो हम एक बार फिर से आप सभी लोग से दोहरा रहे हैं, एक बार फिर से कह रहे हैं कि हमारे पीछे लिखा है कि we want you, ठीक है, मास्टर बनने का।
जैसा कि जब युवा अवस्था होती है तो युवा अवस्था में जो रक्त होता है, रक्त का संचार और प्रवाह एकदम तेज होता है। तो उसी रक्त को सही दिशा देने के लिए, ठीक है, जाहिर सी बात है युवाओं में कहीं ना कहीं कुछ भ्रांतियां हो जाती है, वो इधर उधर हो जाते हैं, तो ऐसा नहीं करना है हम लोग को। जो आप युवा हैं, हम भी युवा हैं, तो आप और हम दोनों मिलकर के उस रक्त को सही मार्ग में, सही कार्य में हम लोग उसको इस्तेमाल करें, ठीक है ना। तो इसी हेतु से मैं यहाँ आप सभी के सामने उपस्थित हुआ हूँ। आप सभी लोग जो भी हमारे विद्यार्थी जो भी इच्छुक हों पढ़ाने के लिए, वे सभी लोग अपनी सीवी भेज दें। दिए गए नंबर हैं, ये हमारे पीछे नंबर दिखाए हैं, इन नंबरों पे आप लोग अपनी सीवी भेज दें। इसकी अंतिम दिनांक, इसका जो तिथि है वो लास्ट है पंद्रह अक्टूबर, ठीक है। पंद्रह अक्टूबर तक आप सभी लोग अपनी सीवी इस पर भेज सकते हैं, जो भी इच्छुक हैं। और हमारे यहाँ कुछ टीम मेंबर नियुक्त हैं जो आपकी सीवी देखेंगे। सीवी देखने के बाद वो आपको कांटेक्ट करेंगे और उसके बाद आप लोग को बुलाया जाएगा। एक छोटा सा एक मॉक टेस्ट होगा आपका। उसके बाद भाई योग्य व्यक्तियों को हम लोग हायर कर रहे हैं और उन योग्य व्यक्तियों में भी जो योग्य होगा उनको हम लोग रखेंगे, क्योंकि चुने हुए जो हमारे टीचर हैं वो कुछ विद्यार्थियों को पढ़ाएंगे ताकि वे चुने चुने जो उनकी यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेज हैं, महाविद्यालय हैं, विश्वविद्यालय हैं, उसमें वो अपना दाखिला लें, प्रवेश लें। JNU हो गया, इलाहाबाद विश्वविद्यालय हो गया, DU हो गया, AU हो गया, BHU हो गया, ऐसे तमाम सारे शैक्षणिक संस्थाएं हैं जहां पर विद्यार्थियों का सपना होता है कि काश मैं उस विश्वविद्यालय में पढ़ता। तो काश उस विश्वविद्यालय में पढ़ने का जो लक्ष्य है, उन लक्ष्य को पूरा कराने का जिम्मेदारी BHU पाठशाला की है। और उसी क्रम में जो छात्र आएंगे उन छात्रों की भी तैयारी का जो क्या बोलते हैं तैयारी, जब तैयारी में भाई बहुत सारी बाधाएं भी आ जाती हैं, तो उन बाधाओं को दूर करने का भी काम BHU पाठशाला करेगा। इसीलिए हम अपनी बात को समाप्त करते हैं। अच्छा, समाप्त करते हुए एक छोटी सी और महत्वपूर्ण सूचना है कि जल्द से जल्द आप लोग अपनी सीवी भेजें ताकि हम लोग आप लोग से कनेक्ट कांटेक्ट कर पाएँ। और कांटेक्ट होने के बाद हमारे आधे कोर्स तो रन कर रहे हैं, आधे कोर्स जो नहीं रन कर रहे हैं वो भी शीघ्र ही रन करने लगेंगे, ठीक है। तो जो भी छात्र छात्राएं इच्छुक हों वो सभी लोग अपनी सीवी भेज सकते हैं और एक बार ट्राई कर सकते हैं। इसी के साथ हम लोग फिर मिलते हैं। हरिओम, नमो नमः।